हे गाइस, आज हम बात करेंगे कि हम मरते हुए areca palm को कैसे बचा सकते हैं और दोबारा से उसे ब्यूटीफुल और लश ग्रीन कैसे बना सकते हैं। सो, इस वीडियो का एक एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। So let's start. First main reason है कि आपका पाम जो है येलो होना स्टार्ट हो गया है या वो ख़राब होना शुरू हो गया है, वो है आपका पॉट। अगर आपने अपना पॉट सही ड्रेनेज होल्स के साथ नहीं लिया है तो पॉट में वाटर लॉगिंग होना शुरू हो जाएगी, जिससे रूट्स तक सही तरीके से ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाएगी और रूट्स जो हैं प्लांट के बाकी हिस्सों तक अच्छे से न्यूट्रिएंट्स नहीं पहुंचा पाएंगी और उसका इम्पैक्ट देखने को आपको मिलेगा सीधा लीव्स के ऊपर। लीव्स जो हैं येलो होना शुरू हो जाते हैं जब उनमें न्यूट्रिएंट्स की कमी होना स्टार्ट हो जाती है। इसलिए आपने जो भी पॉट लेना है अच्छे ड्रेनेज होल्स के साथ लेना है। और जितने भी येलो लीव्स हैं उन्हें आपने साथ के साथ काट देना है, क्योंकि ये दोबारा ग्रीन नहीं होंगे और जब तक आप इन्हें काटेंगे नहीं तब तक न्यू ग्रोथ स्टार्ट नहीं होगी। इसलिए येलो लीव्स को और ब्राउन टिप्स को साथ के साथ आप ट्रिम करते रहें। सेकेंड मेन रीज़न है आपके areca palm के ख़राब होने का, वो है ओवर वाटरिंग। ओवर वाटरिंग से हमेशा प्लांट में रूट रॉट की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है और रूट रॉट में होता क्या है, प्लांट की रूट्स जो हैं वो सड़ने लग जाती हैं। इसे ट्रीट करने के लिए आपने क्या करना है, प्लांट को पॉट से बाहर निकालना है और सबसे पहले चेक करना है कि इसकी रूट्स हेल्दी हैं या वो गलने लग गई हैं। रूट्स अगर डार्क ब्राउन कलर की हो जाती हैं और वो थोड़ी वीक भी हो जाती हैं जब वो गलना शुरू हो जाती हैं। और रूट रॉट जब ज़्यादा हो जाता है वो सीधे पाम की स्टेम तक पहुंच जाता है, जिससे स्टेम भी गलने लग जाती है। ने करना क्या है, अगर रूट रॉट सिर्फ रूट्स तक है तो आप ख़राब हुई रूट्स को ट्रिम कर दें और अगर रूट रॉट आपकी स्टेम तक पहुंच गया है तो ख़राब स्टेम को अलग करके आप प्लांट को नए पॉटिंग मिक्स में लगा दें। नया पॉटिंग मिक्स आपने इसलिए बनाना है क्योंकि रूट रॉट हमेशा फंगस से शुरू होता है और अगर दोबारा से आप उसी सेम पॉटिंग मिक्स में इसको लगा देंगे तो फंगल डिजीज़ होने के चांसेस दोबारा फिर से हो जाते हैं। इसलिए जब भी प्लांट को लगाएं नए पॉटिंग मिक्स में लगाएं। और रूट रॉट की ट्रीटमेंट के बाद आपने इसकी वाटरिंग का पूरा ध्यान देना है ताकि ये रूट रॉट से रिवाइव हो पाए और इसे प्लेस करना है इसकी आइडियल लोकेशन पे, यानी ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट में। इसकी केयर की कंप्लीट वीडियो चैनल पे है, अगर आप वो एक बार देख लेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि इसमें वाटरिंग कैसे करते हैं और इसकी केयर कैसे करते हैं। लिंक आप उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स से देख सकते हैं।
थर्ड मेन रीज़न है आपके areca palm के ख़राब होने का, वो है इन्फेस्टेशन। इन्फेस्टेशन किसी भी तरह का हो सकता है, फंगस का भी, मिलीबग्स का भी, स्केल्स का भी।
और स्पाइडर माइट्स भी आपके पाम पर अटैक कर सकते हैं। इन सबको ट्रीट करने के लिए आपने एक चम्मच नीम ऑयल लेना है, उसमें हाफ स्पून आपने लिक्विड सोप का ऐड करके एक लीटर पानी से आपने इस पर स्प्रे करनी है। स्प्रे आपने सारे पाम पर अच्छे से करनी है ताकि कहीं भी इन्फेक्शन ना रहे।
और फंगस के लिए आप इस पर फंजीसाइड का स्प्रे करें। आप एक लीटर पानी में एक चम्मच फंजीसाइड ऐड करके सारे प्लांट पर अच्छे से स्प्रे करें और जब भी स्प्रे करें नीचे से लेकर ऊपर तक अच्छे से करें ताकि कहीं भी फंगस ना रहे।
फोर्थ मेन रीज़न है कि आपका पाम ख़राब हो रहा है, वो है रूट बाउंड। जब प्लांट रूट बाउंड होता है तो पॉट में ज़्यादा स्पेस नहीं बचती है रूट्स को ग्रो करने में और उन्हें अच्छे से न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाते हैं। इसलिए आपको प्लांट को निकाल कर बड़े पॉट में ट्रांसफ़र करना है और सारी सॉइल को भी चेंज करना है ताकि आपका प्लांट अच्छे से ग्रो कर पाए। फिफ्थ मेन रीज़न है कि आपका areca palm ख़राब हो रहा है, वो है पोटेशियम डेफिशिएंसी। पोटेशियम की डेफिशिएंसी से भी इसके लीव्स येलो होने लग जाते हैं। तो आपने करना क्या है, आप इसमें या तो बनाना पील फर्टिलाइज़र भी ऐड कर सकते हैं। Banana peel fertilizer rich in potassium होता है, और या फिर आप इसमें मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र भी ऐड कर सकते हैं one and half spoon ten inches के पॉट में। Mustard cake fertilizer rich in N P K होता है, यानी नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम, और ये ओवरऑल प्लांट की ग्रोथ के लिए भी अच्छा होता है। अगर आपके पाम के लीव्स कुछ इस तरह से ब्राउन हो गए हैं और वो टच करने से क्रिस्पी भी फील होते हैं तो उसका रीज़न है सन बर्न। तेज़ धूप की वजह से areca palm के लीव्स जल जाते हैं। तो आपने करना क्या है, सबसे पहले जले हुए लीव्स को कट कर देना है
और आपने अपने पाम को ऐसी जगह प्लेस करना है जहां से इसे ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट मिले और आपका पाम हमेशा ग्रीन रहे और हेल्दी रहे। I hope friends आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you guys.